Biography of Manoj Dey. दोस्तों, आज का ये वीडियो हर उस व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है जिनको लगता है कि वे बहुत गरीब हैं और इसलिए वह कुछ नहीं कर सकते, या वैसे व्यक्ति जिनके ऊपर नकारात्मक सोच जल्दी हावी हो जाते हैं। क्योंकि आज हम एक ऐसे शख्सियत के बारे में बात करने जा रहे हैं जो आज से पाँच से छः साल पहले बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। उसके घर में पैसों की बहुत ही कमी थी, पर आज उसके पास हर एक वो चीज़ मौजूद है जो एक हर एक इंसान के पास होनी चाहिए। आज हम बात करने वाले हैं मनोज डे के बारे में, जिनकी वीडियोस आप यूट्यूब पर देखते हो, जो आज 10 लाख लोगों के पसंद है। तो चलिए जानते हैं मनोज डे की जीवनी कि कैसे बदली उन्होंने मोबाइल से अपनी ज़िंदगी। तो hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को मनोज डे की बायोग्राफी बताने वाली हूँ। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, वैसे तो मनोज डे को हर कोई जानता है, फिर भी हम उनके बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स बता देते हैं। मनोज डे इंडिया के एक बेस्ट यूट्यूबर और डिजिटल मार्केटर हैं, जो आज यूट्यूब पर दो दो पॉपुलर चैनल्स के मालिक हैं, जो आज 10 लाख से अधिक लोगों की पसंद बन चुके हैं। मनोज डे टेक्नोलॉजी और यूट्यूब टिप्स से रिलेटेड वीडियोस पोस्ट करते हैं। मनोज डे का जन्म 12 जुलाई 1997 को धनबाद, झारखंड में हुआ था। उस समय मनोज डे के पिता एक साइकिल रिपेयरिंग की दुकान चलाते थे और माँ एक गृहिणी थी। मनोज डे एक मध्यम वर्गीय गरीब परिवार में जन्मे एक साधारण लड़के थे, जो आज मोबाइल, यूट्यूब और अपनी मेहनत से साधारण से असाधारण बन गया है। मनोज डे की उम्र के बारे में अगर हम बात करें तो उनकी अभी उम्र 24 वर्ष है। आइए जानते हैं मनोज डे की यूट्यूब जर्नी के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि मनोज डे यूट्यूब पे टेक्निकल वीडियोस पोस्ट करते हैं, यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोस पोस्ट करते हैं। मनोज डे का जन्म एक मध्यम गरीब परिवार में हुआ था, इसलिए उनके परिवार में हमेशा पैसे की कमी बनी रहती थी। उस समय उनके पिताजी एक साइकिल रिपेयरिंग की दुकान चलाते थे। मनोज डे ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा ट्वेल्थ तक की शिक्षा सरकारी स्कूल से पूरी की है। ट्वेल्थ क्लास के बाद वे डिप्लोमा और बीटेक करना चाहते थे, लेकिन पैसों की कमी के कारण वे डिप्लोमा और बीटेक नहीं कर पाए और गांव पे ही वो ट्यूशन पढ़ाने लगे और साथ ही आईटीआई करने लगे ताकि उनको कोई भी प्राइवेट जॉब मिल जाए। इसी बीच उनके पास एक मोबाइल आया और उस मोबाइल से ही वे बाकी लोगों की तरह यूट्यूब देखने लगे। यूट्यूब पर वीडियो देखते देखते उनको एक ऐसा वीडियो मिला जिसका थंबनेल था कि यूट्यूब पर पैसा कैसे कमाएं। बस इस वीडियो को देखने के बाद वे पैसा कैसे कमाएं ऐसे खर्च सर्च करने लगे। अंत में उन्हें एक यूट्यूब चैनल बनाने की ठान ली। उनके पिताजी के द्वारा उनको एक लैपटॉप गिफ्ट मिला था, लेकिन पैसों की कमी के कारण उन्हें वो बेचना पड़ा। लेकिन फिर भी मनोज डे ने यूट्यूब बनाने की सोच ली थी, तो वे लैपटॉप के लिए रुके नहीं और शायद इसीलिए उन्होंने अपने मोबाइल से ही वीडियो बनाना शुरू कर दिया था। उस समय मनोज डे के पास सैमसंग का एक मोबाइल था और वे इसी मोबाइल से वीडियो बनाते थे और अपलोड करते थे।
मनोज डे के इस फर्स्ट यूट्यूब चैनल का नाम था टेक्निकल मनोज। इस चैनल पर वे टेक से रिलेटेड वीडियोस पोस्ट किया करते थे और उनका ये चैनल मोनेटाइज भी हो गया था। जब इस चैनल पर 80 डॉलर हो गया था तब उन्हें ये चैनल हाई सीटीआर की वजह से डिसेबल हो गया, जिसके कारण मनोज डे को एक बहुत ही बड़ा झटका लगा और वे यूट्यूब को छोड़ दिए। लेकिन कहा जाता है ना कि जब आपको किसी काम की लत लग जाती है तो उसके बिना आपको भोजन नहीं पचता। ठीक ऐसा ही मनोज डे के साथ हुआ और उन्होंने यूट्यूब चैनल बनाने की दोबारा से ठानी। चैनल के डिसेबल होने के एक महीने के बाद उन्होंने अपना दूसरा चैनल बनाया जिसका नाम था मनोज डे, जिसको आज हम लोग देखते हैं। इसके बाद मनोज डे की यूट्यूब यात्रा यहाँ से शुरू हो गई और आज वे इस मुकाम पे पहुँचे हैं उनके इसी मोटिवेशन के कारण। आइए जानते हैं उनके यूट्यूब चैनल के बारे में। तो मनोज डे का फर्स्ट यूट्यूब चैनल डिसेबल होने के एक महीने के बाद उन्होंने अपना दूसरा चैनल बनाया और वो धीरे धीरे ग्रो करने लगा, लोगों का प्यार मिलने लगा। इसके बाद आज उनके पास दो प्रसिद्ध यूट्यूब चैनल है। तो चलिए जानते हैं उनके दो यूट्यूब चैनल के बारे में। मनोज डे यूट्यूब चैनल को देखते हैं हम लोग तो वो 24 नवंबर 2016 को बनाया गया था। जब मनोज डे ने ये चैनल बनाया था तब वे इस वीडियो को सीढ़ी के कोने में जाके शूट करते थे और यह सीढ़ी वाली बिहाइंड द सीन को उन्होंने यूट्यूब पर डाल दिया था, जो कि रातों रात वायरल भी हो गया था और इसी कारण से उनकी किस्मत भी बदल गई। इस चैनल को लोगों ने बहुत ही अधिक प्यार दिया था, जिसके बाद उन्होंने आज 14.5 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, जो कि बहुत बड़ी बात है। इस चैनल का टोटल वॉच टाइम 13 लाख से अधिक है और टोटल वीडियो 853 है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं मनोज डे के व्लॉग चैनल के बारे में। तो मनोज डे व्लॉग एक चैनल है जो कि उनका दूसरा चैनल है। उन्होंने 15 अगस्त 2018 को शुरू किया था और आज आज इस चैनल पर 4 से 5 लाख से अधिक सब्सक्राइबर हैं और टोटल व्यूज़ तीन लाख चालीस हज़ार से भी अधिक हैं। इस चैनल पर मनोज डे अपनी दिनचर्या, लाइफस्टाइल, लव और अपनी ट्रैवल से संबंधित वीडियो अपलोड करते हैं और इस वीडियो में कम से कम 200 से अधिक वीडियोस उनके होंगे। आइए जानते हैं मनोज डे के नेटवर्थ के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, मनोज डे के पास दो प्रसिद्ध चैनल हैं और उन्होंने पॉपुलैरिटी के कारण उन्हें अब अच्छी कमाई मिल जाती है। उन्हें दो से तीन लाख रुपए प्रति महीना मिल जाता है। तो दोस्तों अब मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ मनोज डे की गर्लफ्रेंड के बारे में। तो आज के वक्त में हर बड़े यूट्यूबर के बारे में हर कोई जानना चाहता है, खास करके उसकी इनकम और उसके गर्लफ्रेंड के बारे में। तो जो सुना है और जो अभी तक देखा है उसे यही कहा जा सकता है कि ज्योति महतो जो है उनकी गर्लफ्रेंड है और आगे वे उन्हीं से शादी करना चाहते हैं। ऐसा वो कहते हैं कि हमें नहीं उनसे शादी करना है, लेकिन अभी कुछ ही दिनों पहले उन्होंने इंस्टाग्राम पे एक फ़ोटो पोस्ट किया था, जिसके बाद लोगों ने ऐसा कहना शुरू कर दिया कि आपको ज्योति से शादी कर लेनी चाहिए। तो दोस्तों आपका क्या ख्यालात है, क्या मनोज डे को ज्योति से शादी कर लेनी चाहिए? इसके बारे में आप हमें कमेंट ज़रूर करें और अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसी के साथ मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।